हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का b_ed course के number one channel mission one way में स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे ज्ञान के बारे में, यानी knowledge क्या होता है, ज्ञान का अर्थ और उसका परिभाषा को देखेंगे। यदि दोस्त इसका आप लोग pdf लेना चाहते हैं तो आप लोग जो है इस कॉन्टैक्ट नंबर पे जो है वाट्सअप कर सकते हैं, 7549773631। ये जो है मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है, जिसकी मदद से आप लोग जो है b_ed course के जो है pdf को उपलब्ध यानी प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, आइए आज शुरू करते हैं हम लोग ज्ञान के बारे में। जो दोस्त मेरे इस चैनल पर नए आए हैं प्लीज़ वो सभी सब्सक्राइब करें और सभी b_ed के दोस्तों तक शेयर करें, ताकि जो है इस तरह का आसान और सरल भाषा में जो नोट्स दिया जाता है वो इसी चैनल पर प्राप्त होता है। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं ज्ञान के बारे में कि ज्ञान क्या होता है, knowledge क्या होता है, इसको हम लोग समझते हैं। ठीक है, सबसे पहले इसका हम लोग अर्थ देखेंगे। ज्ञान शब्द संस्कृत के ज्ञा धातु में अ प्रत्यय लगने से बनता है, जिसका अर्थ होता है जानना। ज्ञान का अर्थ क्या होता है? जानना होता है, जिसमें संस्कृत के ज्ञा धातु में अ प्रत्यय लगने से जो है ज्ञान शब्द बनता है, जिसका अर्थ होता है जानना। जिसे अंग्रेजी भाषा के knowledge शब्द का Hindi रूपांतरण है, जिसे टू नो कहा जाता है। मतलब इसे अंग्रेजी में हम लोग knowledge कहते हैं। ज्ञान को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? knowledge कहते हैं, जिसका Hindi रूपांतरण है, यानी कि जिसे हम लोग कहते हैं टू नो। टू नो का भी मतलब ये होता है जानना। ठीक है, आगे देखते हैं। ज्ञान शब्द दर्शन शास्त्र के ज्ञान मीमांसा यानी इपिस्टेमोलॉजी से लिया गया है, जो दो शब्दों के संधि से मिलकर बना होता है, एपिस्टीम प्लस लॉजी यानी इपिस्टेमोलॉजी यानी कि ज्ञान का विज्ञान। एपिस्ट ज्ञान और लॉजी का मतलब होता है विज्ञान, यानी इपिस्टेमोलॉजी का मतलब हुआ ज्ञान का विज्ञान। यानी ज्ञान शब्द जो लिया गया है वो दर्शन शास्त्र के जो है दर्शन शास्त्र के ज्ञान मीमांसा शब्द से लिया गया है। ठीक है, तो यहाँ पे जो हम लोग देखें कि ज्ञान शब्द जो है ना ज्ञान मीमांसा से लिया गया है। इस प्रकार इपिस्टेमोलॉजी का अर्थ होता है ज्ञान का विज्ञान, यानी कि ज्ञान मीमांसा का अर्थ जो होता है वो क्या होता है? ज्ञान का विज्ञान। ठीक है, आगे हम लोग और देखते हैं कि ज्ञान शब्द प्रज्ञा, ज्ञाता और ज्ञेय के पारस्परिक संबंध से ज्ञान की उत्पत्ति की जाती है। यानी प्रज्ञा, ज्ञाता और ज्ञेय के पारस्परिक संबंध से ज्ञान की उत्पत्ति की जाती है। अतः प्रत्येक ज्ञान के ज्ञाता और ज्ञेय होते हैं। ज्ञाता जो ज्ञान को देते हैं और ज्ञेय जो उसे कहते हैं जो ज्ञान को लेते हैं। ठीक है, यानी उस दोनों के बीच जो होता है वो क्या होता है? शब्दों का आदान प्रदान होता है। और जब ज्ञाता का ज्ञा के साथ इंद्रियों के माध्यम से संपर्क होता है तो ज्ञेय के पदार्थ के संबंध में एक चेतना उत्पन्न होती है, जिसे ज्ञान की संज्ञा दी जाती है। मतलब जब ज्ञाता का ज्ञेय के साथ इंद्रियों के माध्यम से, है ना, पांच इंद्रियां होती है, नाक, कान, नाक, कान, आँख, जीभ, त्वचा, इन सभी के माध्यम से जो है अगर संपर्क होता है तो ज्ञेय पदार्थ में जो है ना, जो ज्ञान को ग्रहण करते हैं उसमें जो है ना उसके मस्तिष्क में एक प्रकार की चेतना उत्पन्न होती है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं? ज्ञान की संज्ञा दी जाती है। इसी प्रकार ज्ञानेंद्रियों से जो प्रत्यक्षीकरण तथा अनुभव होता है उसे भी ज्ञान कहते हैं। ज्ञान इंद्रियों तक ही सीमित नहीं होता है, अपितु इंद्रियों से परे भी जो अनुभूतियां होती है उसे भी ज्ञान कहता है। यानी ज्ञान जो है केवल इंद्रियों तक ही सीमित नहीं है, ये इंद्रियों से परे भी जो है जितनी भी हम लोग सोचने समझने की जो क्षमता होती है, जिसको हम सोचने समझते हैं, वो ये मेरा क्या कहलाता है, ज्ञान कहलाता है। ठीक है, आगे और देखते हैं, ज्ञान को प्रमाणित करने के लिए तीन चीज़ों पर बल दिया जाता है, यानी कि सत्यता, सत्यता में विश्वास तथा तथा सत्यता के लिए पर्याप्त प्रमाण। यानी ज्ञान को हम लोग को अगर प्रूव करना है तो ज्ञान को प्रूव करने के लिए तीन चीज़ों पर बल दिया जाता है, सत्यता, सत्यता में विश्वास और सत्यता के लिए पर्याप्त प्रमाण की आवश्यकता होती है। ज्ञान के स्वरूप को मानसिक तथा मनोवैज्ञानिक क्रिया जैसे जानना, करना और अनुभूति करना मानते हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे जो हम लोग ज्ञान का अर्थ को समझे कि ज्ञान का अर्थ होता है जानना, जहाँ हम लोग ज्ञान में जो है ज्ञाता और ज्ञेय के बीच पारस्परिक संबंध में जो है ज्ञान इंद्रियों के माध्यम से ज्ञेय के मस्तिष्क में एक प्रकार की चेतना उत्पन्न होती है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, ज्ञान कहते हैं। ठीक है, अब हम लोग देखते हैं ज्ञान की परिभाषाएं। कई सारे मनोवैज्ञानिकों ने ज्ञान की परिभाषा दी है जो, जो बहुत ही आसान भाषाओं में हम लोग लाए हैं प्रोफेसर रसल के अनुसार। ठीक है, ज्ञान वो है जो मनुष्य के मन को प्रकाशित करता है। ज्ञान वो होता है जो मनुष्य के मन को क्या करता है, प्रकाशित करता है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, ज्ञान कहते हैं। ठीक है, दूसरा प्लेटो के अनुसार विचारों की दैवीय व्यवस्था और आत्मा परमात्मा के स्वरूप को जानना ही सच्चा ज्ञान है। मतलब विचारों की दैवीय व्यवस्था और आत्मा परमात्मा के स्वरूप को जानना ही क्या कहलाता है, सच्चा ज्ञान कहलाता है। ठीक है, फिर उसके बाद परिभाषा दिया था बौद्ध दर्शन के अनुसार। बौद्ध दर्शन के अनुसार ज्ञान वो है जो मनुष्य को सांसारिक दुखों से छुटकारा दिलाता है। सही बात है, ज्ञान वो होता है जो मनुष्य को क्या करता है, सांसारिक दुखों से उसके जो है छुटकारा दिलाता है। फिर उसके बाद था हॉब्स के अनुसार ज्ञान ही शक्ति है। बहुत ही सिंपल परिभाषा, ज्ञान ही शक्ति है, ये बात किसने कही थी, हॉब्स के अनुसार। सुकरात कही थी ज्ञान सर्वोच्च सद्गुण है। ज्ञान क्या है, एक सर्वोच्च सद्गुण है, ये बात कही थी सुकरात के अनुसार। फिर उसके बाद विलियम जेम्स के अनुसार ज्ञान व्यवहारिक प्राप्ति और सफलता का दूसरा नाम है। ज्ञान जो है व्यवहारिक प्राप्ति और सफलता का दूसरा नाम है। तो हम लोग ज्ञान की जो है छोटी छोटी परिभाषाएं देखें अलग अलग मनोवैज्ञानिक के अनुसार, रसल के अनुसार, ठीक है, बौद्ध दर्शन के अनुसार, हॉब्स के अनुसार, सुकरात के अनुसार, विलियम जेम्स के अनुसार और बौद्ध दर्शन के अनुसार। ठीक है, तो इस प्रकार जो हम लोग ज्ञान का अर्थ और परिभाषा को इस वीडियो की मदद से हम लोग समझे। ठीक है दोस्तों, फिर हम लोग इसी तरह अगले अगले वीडियो में हम लोग ज्ञान के प्रकार के साथ मिलते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।